तो जैसा कि आप जानते हैं कि windows 10 में अपडेट रिलीज़ हो चुकी है Wi-Fi 6 और WPA3 की। तो Wi-Fi 6 बेसिकली हमारा नेटवर्क अडाप्टर होता है। ये एक लेटेस्ट जनरेशन का अडाप्टर है, Wi-Fi अडाप्टर, और इसमें जो सिक्योरिटी है वो WPA3 है, जो कि एक लेटेस्ट सिक्योरिटी है। तो चलें इसको चेक करते हैं किस तरह हम अपने सिस्टम में चेक कर सकते हैं। राइट साइड पर टास्क बार पर राइट क्लिक करेंगे अपने इंटरनेट पर और यहाँ पर आएंगे प्रॉपर्टीज़ में, अपनी Wi-Fi की प्रॉपर्टीज़ में। तो प्रॉपर्टीज़ के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो इसकी विंडो हमारे पास ओपन हो जाएगी। यहाँ पर हम ड्रॉप डाउन करेंगे और कुछ ही ड्रॉप डाउन करने के बाद हमारे पास चंद डिटेल है प्रॉपर्टीज़ में। तो यहाँ पर आप प्रॉपर्टीज़ देख सकते हैं। तो सिंपल आप यहाँ पर आएँ और यहाँ पर देख सकते हैं हमारे PTCL का नेम और प्रोटोकॉल में आपने चेक करना है कि आपका Wi-Fi अडाप्टर जो है वो कौन सी जनरेशन का है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं Wi-Fi 6 और यहाँ पर सिक्योरिटी टाइप को भी चेक कर सकते हैं। WPA2 जो है, जो पर्सनल 2 है, तो ये सेकंड जनरेशन है ये भी। तो यहाँ से हम इसको चेक कर सकते हैं। तो इसके बाद बेसिकली हम इसको रन कमांड के ज़रिए भी चेक कर सकते हैं। तो बैक आएंगे हम, जैसे ही यहाँ पर स्टार्ट मेन्यू पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे CMD और ओके के बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास इसका डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने एक छोटी सी कमांड टाइप करनी है, net S H V LAN shows drivers. तो ये कमांड आपने टाइप करने के बाद इंटर करना है और यहाँ पर हमारे पास चंद डिटेल है जहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारा जो अडॉप्टर है या हमारा router है ये प्रोटेक्टेड है WPA2 से। तो WPA2 का मतलब है Wi-Fi पासवर्ड एक्सेस, यानी कि इसकी जो एक्सेस है वो सेकंड जनरेशन है। यहाँ से हम चेक कर सकते हैं।